तो ऐसे में इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, RIPORT LEKAN जो है यहाँ पर कहते हैं। प्रत्यक्ष रूप में देखकर, ध्यान दीजिए यहाँ पर प्रत्यक्ष रूप में देखकर या फिर उसके बारे में शोध करके पृथ्वी ग्रह पर जो है मतलब पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव किस तरह पड़ रहा है, इसका एक शीर्षक जो है इस तरह यहाँ पर आप रख सकते हो। नमस्कार, मैं हूं Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college Mysore. आज हम MYSORE UNIVERSITY के सेकेंड SEMESTER B.COM के HINDI पाठ्यक्रम से जो यूनिट फोर है उसमें से RIPORT LEKAN जो है उसे देखेंगे। देखिए, आपको यूनिट फोर के फर्स्ट सेशन में ही मैंने बता दिया था कि आप लोगों के लिए मेन टाइटल जो है मीडिया लेखन है, उसके अंतर्गत सिर्फ तीन ही टॉपिक जो है आप लोगों के लिए रखा गया है। एक तो SAMACHAR SANKALAN OR LEKAN, RIPORT LEKAN और उसके साथ साथ साक्षात्कार, तीन ही टॉपिक है। तो ऐसे में फर्स्ट सेशन में हमने क्या देखा था, यूनिट फोर के फर्स्ट सेशन में समाचार मतलब क्या है, SAMACHAR SANKALAN किस तरह किया जाता है और समाचार जो लेखन है वह किस तरह किया जाता है करके। तो आज के इस सेशन में हम RIPORT LEKAN के बारे में देखेंगे। क्या है RIPORT LEKAN, जिसे हम HINDI में प्रतिवेदन जो है यहाँ पर कहते हैं, उसके बारे में आज जानकारी जो है हम प्राप्त करेंगे। देखिए यहाँ पर RIPORT LEKAN मतलब क्या है, निर्णयों को और तथ्यों को सूचित करने के लिए निष्कर्षों और सिफारिशों को व्यवस्थित रूप से प्रस्तुत करने की प्रक्रिया ही RIPORT LEKAN है। शायद ही समाचार पत्रों में फिर बहुत बार जो है आप लोगों ने RIPORT LEKAN को जो है पढ़ा होगा, मतलब जो रिपोर्ट करते हैं। तो ऐसे में यहाँ पर जब देखेंगे तो आपको समझ में और भी अच्छे से आ जाएगा। देखिए, कोई निर्णयों को या फिर किसी तथ्यों को मतलब फैक्ट या फिर किसी घटना को जो है यहाँ पर सूचित करने के लिए, लोगों तक पहुंचाने के लिए क्या होता है, पर बहुत सारे निष्कर्ष और सिफारिशों को जो है व्यवस्थित रूप से जो है यहाँ पर प्रस्तुत करना पड़ता है। तो ऐसे में इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, RIPORT LEKAN जो है यहाँ पर कहते हैं। तो इसका अर्थ अगर हम देखेंगे तो देखिए, RIPORT LEKAN को HINDI में प्रतिवेदन कहते हैं। अंग्रेजी में जो रिपोर्ट राइटिंग कहते हैं, रिपोर्ट देना जो कहते हैं ना, उसे हम HINDI में क्या कहते हैं पर प्रतिवेदन। इसे याद में रखिएगा। तो प्रतिवेदन या फिर रिपोर्ट में किसी संस्था, सभा, दल या किसी प्रकार के दुर्घटना का विवरण जो है किया जाता है। तो क्या होता है रिपोर्ट में, क्या किया जाता है उसमें, किसी संस्था का या फिर सभा का या फिर दल या फिर किसी प्रकार के दुर्घटना का एक विवरण जो है यहाँ पर किया जाता है। इसी को कहते हैं हम क्या है, प्रतिवेदन, मतलब रिपोर्ट करना। देखिए, कहीं पर कुछ दुर्घटना होती है, कुछ एक्सीडेंट हुआ कहीं पर, तो ऐसे में उसका एक विवरण देना जो है क्या है, कहाँ पर हुआ, कैसे हुआ, कोई मरा या फिर कोई कितने लोग घायल हुए, तो इस सब के बारे में क्या है विस्तृत रूप से जो है पर विवरण देना ही क्या है RIPORT LEKAN है या फिर प्रतिवेदन है। सिर्फ इतना ही नहीं, यहाँ पर दिया है कि कोई सभा, कोई दल, कहीं पर कोई सभा होती है तो ऐसे में उस सभा में यहाँ पर क्या निर्णय किया गया या फिर किसके बारे में बातचीत जो है पर की, की गई है, तो इस सब के बारे में क्या है पर RIPORT LEKAN जो है पर लिख सकते हैं। या फिर किसी संस्था के बारे में, उस संस्था जो है पर कोई नया निर्णय जो है पर लेता है या फिर उस संस्था जो है पर वो कैसे चलती आ रही है, उसका काम जो है कैसे चलता है, या फिर कोई नई ऑफर जो है वह छोड़ते हैं। तो ऐसे में बहुत सारी बातों को जो है पर क्या है RIPORT LEKAN जो है उसका बना सकते हैं। तो आगे देखिए, अगर परिभाषा अगर हम देखेंगे तो कोई समारोह, सम्मेलन या कार्य योजना और किसी घटना के बारे में प्रत्यक्ष रूप से देखकर या उसके बारे में शोध करके लिखी हुई लेख को रिपोर्ट या प्रतिवेदन कहते हैं। मतलब क्या है, कोई समारोह हो सकता है या फिर कोई सम्मेलन या फिर कोई कार्य योजना या फिर कोई घटना, इसके बारे में क्या है प्रत्यक्ष रूप में देखकर, ध्यान दीजिए पर प्रत्यक्ष रूप में देखकर या फिर उसके बारे में शोध करके, अगर डायरेक्टली उसको नहीं देखा है, अगर एग्जाम्पल कोई घटना होती है, जैसे यहाँ पर कुछ समय पहले मैंने बताया कि कोई एक्सीडेंट, दुर्घटना, तो उस घटना को या फिर कोई सभा हो सकती है, कोई समारोह या फिर कोई कार्य योजना या फिर कोई कहीं पर कुछ वर्कशॉप ही हो रहा है, तो उसे अगर क्या है डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप में मतलब डायरेक्टली देखकर उसके बारे में वर्णन करना, या फिर नहीं देखा है तो क्या है उसके बारे में शोध करके, ऐसे बहुत सारे और भी बातें होते हैं जिसके बारे में क्या है शोध कर कर यहाँ पर क्या करना पड़ता है, सर्च करके यहाँ पर क्या है एक रिपोर्ट जो है लिखना पड़ता है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर किसी प्रकरण, घटना, कार्य योजना आदि के बारे में स्पष्ट देखकर या छानबीन करके जो लिखित रूप में परिपूर्ण विवरण से प्रस्तुत किया जाता है उसे प्रतिवेदन कहते हैं। मतलब क्या है, किसी प्रकरण का या फिर किसी घटना का या फिर किसी कार्य योजना के आदि के बारे में स्पष्ट रूप से देखकर या फिर छानबीन करके एक परिपूर्ण विवरण जो प्रस्तुत किया जाता है ना, या फिर रिपोर्ट जो यहाँ पर दिया जाता है ना, उसे ही हम क्या कहते हैं यहाँ पर प्रतिवेदन कहते हैं। तो ऐसे में क्या है यहाँ पर सिर्फ समाचार पत्र में नहीं, मगर मुख्य रूप से आपको जो टॉपिक है वो समाचार पत्र के अंतर्गत RIPORT LEKAN है। मगर क्या है यहाँ पर RIPORT LEKAN जो है अभी शायद ही क्या है आप लोगों ने स्कूल में भी लिखा होगा। एग्जाम्पल आपके स्कूल में बाल दिवस मनाया होगा, या फिर कोई स्वतंत्र दिवस मनाया होगा तो उस पर रिपोर्ट लिखिए, तभी क्या है यहाँ पर आप वहां पर RIPORT LEKAN जो है आपने लिखा होगा। तो ऐसे बहुत सारे क्षेत्र में, बहुत सारे क्षेत्र में और बहुत सारे स्तर पर जो है पर RIPORT LEKAN अलग-अलग रूप से किया जाता है। देखिए यहाँ पर प्रतिवेदन या फिर रिपोर्ट के उद्देश्य क्यों किया जाता है। अभी मैंने बोला कि क्या है, बहुत सारे क्षेत्र में, अलग-अलग क्षेत्र में और अलग-अलग स्तर पर जो है पर प्रतिवेदन या फिर RIPORT LEKAN लिखा जाता है। क्यों लिखा जाता है, उसका उद्देश्य क्या है? किसी विषय का पूर्ण अध्ययन करके क्या है यहाँ पर सभी तथ्यों को और सूचनाओं को एकत्रित करके उनकी जांच करके उसके संबंध में यहाँ पर सुझावों को वैज्ञानिक ढंग से पेश करना है। क्या है, रिपोर्ट का उद्देश्य है। क्या है उसका उद्देश्य यहाँ पर, या तो सभी तथ्यों को और सूचनाओं को एकत्रित करके क्या है, जिस विषय के बारे में वो लिख रहे हैं तत्संबंधी जो विषय है उसके बारे में यहाँ पर सभी तथ्य, जो भी सच्चाई है, जो भी फैक्ट है और उसके साथ साथ क्या है पर बाकी जो भी सूचना है उसे पहले एकत्रित करना है और उनकी जांच करनी है। सिर्फ ऐसे ही किसी ने बोल दिया तो वो लिखना नहीं है। तो ऐसे में पहले क्या है, पहले प्रत्यक्ष रूप में देखना है, नहीं देखा है तो क्या है पहले उसके संबंधित जो सूचनाएं हैं उन सबको इकट्ठा करना है, फैक्ट्स को इकट्ठा करना है, फिर उसके बाद जांच करनी है, फिर उसके संबंध में क्या है सुझाव या फिर वैज्ञानिक ढंग से जो एक रिपोर्ट लिखना है, क्या है इसका उद्देश्य है। मतलब लोगों को अगर क्या है सरल भाषा में, ये जो है आपको समझ में नहीं आया तो सरल भाषा में बोलना है तो लोगों को जो है पर सच्चाई से अवगत कराना, लोगों को सच्चाई से अवगत कराना। एग्जाम्पल है, कोई मरा होता, कुछ कोई यहाँ पर कहता है कि क्या है वह आत्महत्या है, कोई कहता है कि वह दुर्घटना है, कोई कहता है कि वह खून है। तो ऐसे में क्या है रिपोर्ट लिखते समय क्या है जो सत्य की शोध है उसे करनी पड़ती है, जांच पड़ताल जो है करना पड़ता है, फिर बाद में ही क्या है वहां पर रिपोर्ट जो है लिखना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने बोला कि क्या है अलग-अलग तरीके के जो है पर क्षेत्र में जो है अलग-अलग तरीके से पर रिपोर्ट को जो है लिखा जाता है। और एक यहाँ पर उद्देश्य क्या हो सकता है कि किसी विषय पर पूर्ण जानकारी एक ही स्थान पर उपलब्ध कराना। कोई एक विषय है जिसके बारे में पूर्ण जानकारी जो है लोगों को एक ही स्थान पर या फिर एक ही बार जो है उपलब्ध कराना, सत्य को लोगों तक पहुंचाना, किसी विषय के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी एक ही बार में क्या है लोगों को देना। जो समाचार पत्र में हम जो रिपोर्ट पढ़ते हैं, समाचार पत्र में जो हम रिपोर्ट पढ़ते हैं बहुत सारे, तो उसमें जो है पर यही उद्देश्य होता है। नेक्स्ट देखिए, फिर प्रबंधकों, शेयरधारकों, ग्राहकों, जनता इत्यादि को किसी विषय पर आवश्यक सूचना प्रदान करना। कहीं पर क्या है, अगर आप शेयर यहाँ पर क्या है डालना चाहते हैं किसी में, तो कौन सा अच्छा है, तो ऐसे में कंपनी की रिपोर्ट जो है हमें देखनी पड़ती है।
कौन सी कंपनी की रिपोर्ट कैसी है, कौन सा अच्छा चल रहा है, किसमें अगर हम शेयर डालेंगे, किसमें यहाँ पर हम इन्वेस्ट करेंगे तो हमें मुनाफा मिल सकता है। ये सभी जो है छानबीन करके जो है यहाँ पर हम क्या करते हैं, शेयर या डालते हैं या फिर किसी में इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर कंपनी रिपोर्ट जो है उसे ही देखकर हम क्या है इन्वेस्ट करते हैं, तो कंपनी रिपोर्ट करना पड़ता है। या फिर किसी दुर्घटना के बारे में यहाँ पर समाचार पत्र में रिपोर्ट करना पड़ता है, वहां पर भी RIPORT LEKAN लिखते हैं। या फिर स्कूल में, कॉलेज में सभी जो है पर वहां पर जो भी क्या है कार्यक्रम होते हैं उस पर भी यहाँ पर क्या है RIPORT LEKAN जो है लिखने के लिए कह सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल बाल दिवस, स्वतंत्र दिवस के बारे में मैंने बताया। उसके साथ साथ जो भी समस्याएं समाज में चल रही है, कहीं पर कुछ यहाँ पर हो रहा है, किसी संस्था का कोई यहाँ पर आयोजन है, सम्मेलन है, तो उसके बारे में भी क्या है वहां पर क्या हुआ उसके बारे में भी यहाँ पर क्या है रिपोर्ट देते हुए यहाँ पर RIPORT LEKAN जो है लिखा जाता है। तो समाचार पत्र में ज्यादातर एक आ, क्या है अविभाज्य अंग ही हम क्या है यहाँ पर कह सकते हैं। किसे, RIPORT LEKAN को समाचार पत्र का अविभाज्य अंग ही हम यहाँ पर कह सकते हैं। देखिए आगे हम यहाँ पर रिपोर्ट का जो महत्व है उसे देखेंगे। तो समस्या के समाधान में सहायक हो सकता है। क्या है RIPORT LEKAN जो है उसका महत्व क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है कि जो भी समस्या रहती है उसके समाधान के लिए क्या है उस रिपोर्ट को देखकर हम समाधान जो है निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल क्या है, कोई कंपनी भी हर साल जो है अपना एक क्या है रिपोर्ट जो है कंपनी रिपोर्ट जो है बनाते हैं, कितना मुनाफा हुआ, कहाँ पर कितनी लॉस हुई करके। तो यहाँ पर क्या हो सकता है उस समस्या का समाधान निकाल सकते हैं। तो इतना यहाँ पर क्या है लॉस हुआ है, मतलब क्या है हानि हुई है, तो कैसे उसे ठीक कर सकते हैं, उस रिपोर्ट से ही पता चलता है। या फिर और भी कहीं पर किसी जगह पर जो है पर कोई प्रॉब्लम है, एग्जाम्पल किसी गांव में बिजली की समस्या है तो वहां पर एक रिपोर्ट जो है वहां लिखेंगे, तो उस रिपोर्ट को पढ़कर जो है हो सकता है कि क्या है वहां पर बिजली की व्यवस्था जो है की जाए। तो इस तरह से भी। नेक्स्ट, निर्णय लेने में सहायक। क्या है, निर्णय लेने में सहायक। जैसे एग्जाम्पल कंपनी रिपोर्ट के बारे में बताया तो कोई निर्णय लेने में सहायकता जो है वह हो सकती है। या फिर क्या है और भी बहुत सारे क्षेत्र में जो है ऐसे रिपोर्ट जो है लिखा जाता है कि जिससे क्या हो सकता है लोगों को कुछ निर्णय लेने के जो है पर सहायता हो सकती है। नेक्स्ट, सूचनाओं का भंडार है। क्या है इसका और एक इंपॉर्टेंस क्या है, सूचनाओं का भंडार जो है RIPORT LEKAN है। किसी संस्था या संघ की प्रगति की जानकारी क्या हो सकती है, किसी संस्था कंपनी की जो प्रगति है उसकी प्रोग्रेस के बारे में जो है हमें जानकारी मिलती है। नेक्स्ट, समस्याओं से अवगत कराना। इंपॉर्टेंस इसका क्या है, RIPORT LEKAN फिलहाल जो भी समस्या रहती है उससे लोगों को अवगत जो है कराती है। नेक्स्ट देखिए, प्रतिवेदन लिखते समय ध्यान देने वाली बात। इंपॉर्टेंस हुआ भी किस बात पर हमें ध्यान देना है करके। एक तो रिपोर्ट हमेशा संक्षिप्त में होना चाहिए, याद रखिए जो भी RIPORT LEKAN लिखेंगे तो वह बहुत ही संक्षिप्त में होना है। रिपोर्ट का शीर्षक स्पष्ट और शिष्ट होना चाहिए। जो भी टाइटल, शीर्षक मतलब क्या है, टाइटल हम यहाँ पर देंगे RIPORT LEKAN के लिए, वो स्पष्ट भी होना है और शिष्ट में भी वह होना है। नेक्स्ट, भाषा सरल होनी चाहिए।
और एक जो हम यहाँ पर लिखते हैं रिपोर्ट, तो वो भाषा जो है सरल होना चाहिए, क्योंकि जब लोग उसे पढ़ेंगे वो आसानी से समझ सके। नेक्स्ट देखिए, घटना, प्रकरण आदि जो भी हो उसकी तिथि और समय की सूचना देना चाहिए। एग्जाम्पल, किसी घटना के बारे में, किसी सम्मेलन के बारे में, या फिर कुछ ऐसे समय से संबंधित हो तो क्या है, एग्जाम्पल एक सम्मेलन तो है वह कब हुआ, उसका जो समय है लिखना है, और तिथि मतलब डेट, दिनांक जो है वह पर लिखना है। नेक्स्ट, क्रमानुसार लिखनी चाहिए। देखिए क्रमानुसार जो है वैसे लिखना है, तो क्या है स्टेप बाय स्टेप, पहले क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, को किसने बात किया है, फिर कैसे हुआ, क्या हुआ, ये सभी जो है क्रम जो है क्रम में उसे लिखना है। नेक्स्ट, निर्णयों की जानकारी देना चाहिए, जो भी निर्णय उससे संबंध में रहता है तत्संबंधी विषय के बारे में उसकी भी जानकारी जो है देनी है। नेक्स्ट, प्रतिवेदन के प्रमुख तीन प्रकार है। देखिए अभी उद्देश्य, महत्व और किस बात पर ध्यान देना, ये सभी हमने देखा। अभी हम क्या देखेंगे, जो प्रमुख प्रकार है उसे देखेंगे। तो यहाँ पर व्यक्तिगत प्रतिवेदन, संगठनात्मक प्रतिवेदन और विवरणात्मक प्रतिवेदन करके प्रमुख रूप से तीन ही प्रकार है। इसके अंतर्गत बहुत सारे क्या है हम उपभेद जो है देख सकते हैं, वो अलग है। तो व्यक्तिगत प्रतिवेदन मतलब क्या है यहाँ पर, इसमें व्यक्ति अपने जीवन से संबंधित या फिर विद्यार्थी जीवन पर प्रतिवेदन जो है वहाँ लिख सकता है। इसके लिए बेटर एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर, डायरी। व्यक्तिगत मतलब क्या है पर पर्सनल, तो ऐसे में एग्जाम्पल हम यहाँ पर डायरी दे सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, संगठनात्मक प्रतिवेदन, इसमें किसी सभा, बैठक, संस्था इत्यादि का विवरण दिया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, किसी सभा के बारे में या फिर किसी संस्था के बारे में आदि के बारे में विवरण जो है पर दिया जाता है। जैसे क्या है, संस्था में कोई यहाँ पर क्या है सम्मेलन या फिर किसी का आयोजन जो है किया गया, किसी कार्यभार का यहाँ पर क्या है आयोजन किया गया, तो वो कैसे हुआ, क्या हुआ, उसमें क्या निर्णय लिया गया, इस सब के बारे में यहाँ पर क्या है RIPORT LEKAN जो है लिख सकते हैं। जैसे स्कूल का वार्षिकोत्सव, संस्था का ना, तो ऐसे क्या है पर शैक्षणिक संस्था के बारे में भी हो सकता है, मतलब किसी विद्यालय में क्या है पर स्कूल का एक वार्षिकोत्सव जो है उसके बारे में भी रिपोर्ट जो है पर हो सकता है। नेक्स्ट देखिए, विवरणात्मक प्रतिवेदन, मतलब इसमें किसी यात्रा, मेला, सभा, रैली आदि का विवरण तैयार किया जाता है। जैसा एग्जाम्पल मेला हम यहाँ पर दे सकते हैं। तो विवरण जो है यहाँ पर देते हुए एग्जाम्पल एक मेला जो है वह हो रहा है, एग्जाम्पल कुंभ मेला ही, तो अब बार मतलब क्या है रिपोर्ट लिखते समय आपकी बार कुंभ मेला किस तरह हुआ, क्या क्या आयोजना वहां पर की गई थी, कैसे हुआ, उस सब के बारे में जो है यहाँ पर क्या है रिपोर्ट जो है लिख सकते हैं। तो अभी तक आपने RIPORT LEKAN मतलब क्या है और उसके उद्देश्य, महत्व, इस सब के बारे में जाना, प्रकार के बारे में। अभी देखिए आगे यहाँ पर एक उदाहरण जो है आपको दिया गया है कि किस तरह RIPORT LEKAN जो है यहाँ पर आपको पूछ सकते हैं, आपको दस अंक के लिए चाहे किसी RIPORT LEKAN को लिखने के लिए आपको पूछ सकते हैं। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने स्कूल में भी जो है पर RIPORT LEKAN जो है लिखा होगा। तो देखिए यहाँ पर एक उदाहरण दिया कि पत्रिका रिपोर्ट, क्योंकि समाचार पत्र से पत्र से संबंधित है तो इसलिए पत्रिका रिपोर्ट के संबंध में एक प्रश्न जो है आपको दिया गया है कि आपके विद्यालय ने पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव विषय पर एक संगोष्ठी का आयोजन किया, अपनी विद्यालय पत्रिका के लिए समाचार RIPORT LEKAN तैयार कीजिए। देखिए आपकी विद्यालय पत्रिका के लिए क्या है, एक समाचार RIPORT LEKAN तैयार कीजिए। किस विषय पर? पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव। ग्लोबल वार्मिंग किस तरह हो रहा है और उसका प्रभाव जो है यहाँ पर पृथ्वी पर क्या है, किस तरह हो रहा है, इसके बारे में यहाँ पर क्या है आपको एक RIPORT LEKAN लिखना है करके। तो एक संगोष्ठी वहां पर हुई है तो उस संगोष्ठी के बारे में पर RIPORT LEKAN जो है लिखना है करके। तो ऐसे में क्या है, एक विज्ञापन संगोष्ठी पर रिपोर्ट, ये टाइटल जो है शीर्षक जो है किस तरह होना है। देखिए यहाँ पर ग्रह पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव, पृथ्वी ग्रह पर जो है मतलब पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव किस तरह पड़ रहा है, इसका एक शीर्षक जो है इस तरह यहाँ पर आप रख सकते हो। तो ऐसे में जॉन डो द्वारा स्कूल पत्रिका के संपादक, मतलब क्या है पर जॉन डो द्वारा वह जो संगोष्ठी वह संपूर्ण हुई करके। तो ऐसे में यहाँ पर उद्घाटन अनुच्छेद करके पहले आपको लिखना पड़ेगा। देखिए क्या लिखना पड़ेगा, उद्घाटन अनुच्छेद करके। तो ऐसे में हाल ही में हमारे स्कूल में 10 जनवरी 2021 को एक विज्ञान संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। संगोष्ठी का विषय ग्रह पृथ्वी पर ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव था। देखिए मैंने पहले ही बताया था कि किस बात पर ध्यान देना है, वहां पर आपने देखा कि समय और दिनांक जो है जरूरी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या है, दिनांक जो है दिया गया है। तो इस स्थिति पर क्या हुआ था, एक संगोष्ठी का आयोजन जो है हुआ था करके यहाँ पर दिया गया है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर मुख्य भाग, ये जो ब्रैकेट में दिया है वो आपको नहीं लिखना है, सिर्फ आपको समझाने के लिए उसे डलवाया है। तो ऐसे में प्रारंभिक अनुच्छेद, फिर उसके बाद जो है मुख्य भाग जो है मेन कंटेंट किस तरह रहना चाहिए। देखिए कार्यक्रम की शुरुआत अतिथि वक्ता डॉक्टर जेन डो के अभिनंदन के साथ हुई। इसके बाद हमारे प्राचार्य डॉक्टर लियोनार्ड ने प्रतिभागियों का समर्थन किया। डॉक्टर जेन डो ने इस विषय पर अपनी विशाल अंतर्दृष्टि और ज्ञान को प्रतिबिंबित किया और हमारे कार्बन उत्सर्जन को रोकने के महत्व पर जोर दिया। उनके द्वारा तैयार किए गए चार्ट और ग्राफ के साथ दर्शकों को जटिल रूप से अवगत कराया गया था कि हमारा ग्रह कैसे बदतर के लिए बदल रहा है। मतलब क्या है, बहुत ही हानि जो है पर ग्लोबल वार्मिंग से हो रही है। तो ऐसे में जॉन डो ने क्या समझाया, जो अतिथि थे, मुख्य अतिथि थे, उन्होंने अपने बनाए चार्ट के जरिए क्या है पर लोगों को समझाया कि किस तरह हमारी पृथ्वी जो है वह विनाश की ओर जो है बढ़ रही है। तो इस तरह से भी यहाँ पर मुख्य भाग में लिखना है। तो ऐसे में उसी का क्या है वर्णन जो है और भी आगे करते हुए जाते हैं कि क्या है परिकल्पना का भी प्रस्ताव रखा कि अगर इस तरह की मनोशास्त्रीय गतिविधियों का अनियंत्रित छोड़ दिया जाए तो ग्रह पृथ्वी का क्या होगा, मनुष्य ने ग्रह को कैसे प्रभावित किया है, इस पर सभी प्रतिभागियों के लिए यह वास्तव में आए खोलने वाला अनुभव था। संगोष्ठी का समापन प्रतिभागियों के प्रश्नों के एक दौर के साथ हुआ। लंच ब्रेक के बाद ग्लोबल वार्मिंग और ग्रीन हाउस प्रभाव के प्रभावों को चित्रित करते हुए एक लघु वृत्ताचित्र दिखाया गया था। इसने दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया। देखिए इस तरह मतलब वहां पर क्या क्या उस संगोष्ठी में हुआ उसे क्रमानुसार ध्यान दे सकते हैं, पर क्रमानुसार यहाँ पर लिखा गया। पहले उद्घाटना हुई, फिर उसके बाद जान ने यहाँ पर क्या यहाँ पर बातचीत जो है बताई, चार्ट जैसे वो दिखाते। फिर यहाँ पर अभी क्या है ग्रीन हाउस के बारे में महत्व क्या है उसका, इस सब के बारे में उन्होंने बताया। तो इस तरह सभी करके जो है फिर उसके बाद अंत में ग्रीन हाउस प्रभाव को जो है बताने वाले एक वृत्त चित्र को जो है उन्होंने दिखाया, वो बहुत ही प्रभावशाली था, मतलब इफेक्टिव था। इस तरह सभी जो है उसने लिखा है। तो ऐसे में निष्कर्ष धन्यवाद ज्ञापन के साथ चार घंटे तक चली संगोष्ठी का समापन हुआ। प्रतिभागियों ने स्थिति में बदलाव लाने का भी संकल्प किया। देखिए पर अभी अंत में आपको क्या करना पड़ता है, निष्कर्ष जो है वह लिखना पड़ता है। तो ऐसे में क्या है धन्यवाद, फिर उसके बाद क्या है पर चार घंटे तक का ये जो क्या है संगोष्ठी वह संपूर्ण हुआ, कितने समय तक चला उसके बारे में बताते हुए वह संपूर्ण हुआ। और लोगों ने भी क्या है यहाँ पर जो परिस्थिति है उसे में बदलाव लाने की भी उन्होंने यहाँ पर संकल्प जो है वचन जो है लिया करके यहाँ पर कहते हुए यहाँ पर क्या होता है आप एक जो क्या है RIPORT LEKAN जो है वह संपूर्ण होता है। तो इस तरह प्रमुख रूप से क्या है यहाँ पर प्रारंभिक प्रस्तावना जो है बहुत ही जरूरी है, उसके बाद मुख्य भाग, फिर उसके बाद जो है निष्कर्ष जरूरी है। तो सब्जेक्ट के अनुसार, टॉपिक के अनुसार जो है पर आप लोगों को बातें जो है लिखनी पड़ती है। हो सकता है कि आपको परीक्षा में जो है पर एक RIPORT LEKAN जो है लिखने के लिए वही खुद प्रश्न देकर, जैसे अभी मैंने यहाँ पर आपको एक उदाहरण एग्जाम्पल जो है बताई, वैसे ही क्या है एक कोई भी एक प्रश्न जो है देते हुए वहीं पर बताएंगे कि किस संदर्भ में करके, तो प्रश्न में ही रहेगा। तभी आपको क्या करना पड़ता है, वहां पर RIPORT LEKAN या फिर प्रतिवेदन जो है लिखना पड़ता है। इसके लिए अभी तक मैंने जितनी भी बात बताई उसे ध्यान में रखिएगा। धन्यवाद।